नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आज का खास lovetip. मैं हूं आपके साथ आपका लव फ्रेंड संतोष संतोषी। आज 19 मई है, दिन शुक्रवार, शनि जयंती, ज्येष्ठ अमावस्या। आज का lovetip शनिदेव को समर्पित करते हैं। एक छोटा सा काला धागा ले लीजिए और उसे अपनी मध्यमा उंगली पर ऊपरी ऊपरी वाले यहाँ पर, यहाँ काले धागे को तीन बार लपेटिए और बाएं हाथ के काल मध्यमा उंगली शनि उंगली से इसे टच कर दीजिए और लंबी सांस खींचकर तीन बार अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लेना है। नाम लेने के बाद इस पर फूंक देना है। धागा खोलिए और पीपल के नीचे ले जाकर डाल दीजिए। प्रातः स्नान से पहले जितनी जल्दी, सूर्योदय के बाद इसे करना होता है, सूर्योदय से पहले इसका असर नहीं होगा। सूर्योदय के बाद जितनी जल्दी ये करेंगे आपको उतना तेज लाभ गारंटीड मिलेगा। अब जानते हैं आज का तीन लकी राशियों का नाम। 19 मई की तीन लकी राशियों में नंबर तीन पर वृश्चिक राशि, नंबर दो पर वृषभ राशि और नंबर एक पर आज की लकी राशि है मकर राशि। वृश्चिक, वृषभ, मकर, आप तीनों को आज का दिन मुबारक हो। आज के दिन को जितना चाहें अपने लिए आप कैश कर सकते हैं, आपको शुभता जरूर मिलेगी। दिनांक 19 मई की तीन सावधान होने वाली राशियां। नंबर एक पर तुला राशि, नंबर दो पर कर्क राशि, नंबर तीन पर सिंह राशि। तुला, कर्क, सिंह, आप तीनों को आज सावधान रहना है। कई तरह की मुश्किलें आपको मिल सकती हैं। अचानक से आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आप थोड़ा सावधान होकर के सतर्कता के साथ आज के दिन का इस्तेमाल करें, जिससे जो मुसीबतें आएँ उनसे आप बच सकें। तो आज के इस दिव्य अंक में बस इतना ही। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें और कल परसों दो दिन फटाफट मुलाकात कर सकते हैं मुंबई में, और उसके बाद कहाँ, अहमदाबाद, उदयपुर, और हम एक दिन के लिए कोटा भी आ रहे हैं। तो कोटा में भी अगर आप मिलना चाहते हैं तो हमारे कार्यालय के नंबर पर व्हाट्सएप करके आप कोटा में मिलने का समय सुनिश्चित कर सकते हैं। बहुत आभार, हमें अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें, मोहब्बत बनाए रखें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।